एक बार फिर सबका स्वागत है। एंड सबसे पहले मैं अपने श्री कृष्ण भगवान यदुवंशी को नमन करता हूं। और आज मैं आपको चैनल अपना दूसरे टाइप का है, लेकिन जब अपने समाज की बात आती है, अपने कौम की बात आती है, तो चैनल चाहे कैसा भी हो, वीडियो बनाना अपना फर्ज बनता है। देखिए, वैसे तो मैं एक सरकारी एम्प्लॉय हूं, तो इसलिए प्रोटेस्ट में तो मैं नहीं जा सकता क्योंकि सरकार की कुछ गाइडलाइंस होती है, लेकिन घर से डिजिटली सपोर्ट पूरा कर सकते हैं और अपने समाज को, अपने कौम को समर्थन दे सकते हैं। अहीर जो रेजिमेंट की मांग है तो उसको पूरा करवाने के लिए जितना सहयोग बनेगा उतना सहयोग करेंगे। और अहीर रेजिमेंट की जो मांग है वो बिल्कुल उचित है, बिल्कुल सही है। क्यों है? क्योंकि आपको पता होगा अहीरों के बच्चे पूरा रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, गुड़गांव फौज में इतने अपने सैनिक भाई जा रखे हैं। मेरे घर से खुद, मेरे खुद के घर के तीन भाई, मेरे ताऊ के तीन लड़के फौज में हैं। प्लस जो मेरे दादाजी थे स्वर्गीय श्री बुधराम, वो एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे। पता नहीं आपको सबको नहीं पता, लेकिन कुछ एक को पता कि मेरा जो गांव है फाजिलपुर बादलेर, मेरे गांव में दो स्वतंत्रता सेनानी थे। एक अभी जीवित है महाशय परमानंद जी, और दूसरे जो मेरे दादाजी थे उनकी जो है स्वर्गवास हो गया था सन दो हज़ार में। लेकिन उन्होंने भी देश की आज़ादी में अपना सहयोग दिया, अपना जो उनसे बनता था वो उन्होंने जाके सिंगापुर में लड़ाई लड़ी, जो अपनी आज़ाद हिंद फौज थी उसमें थे वो। और उसके बाद जैसे वो आज़ाद हिंद फौज थी, उसके बाद जैसे जैसे टाइम जाता गया सेना में भर्ती होते गए। हमारे यहाँ के जवान बहुत ज़्यादा सेना में सेवाएं दे रहे हैं। रेजांगला, अभी आपको पता हो गुड़गांव में रेजांगला जो है वो अपने यदुवंशियों से रिलेटेड ही है। तो इसलिए अहीर रेजिमेंट, क्योंकि कई जातियों की रेजिमेंट बनी हुई है, राजपूत हो, जाट रेजिमेंट हो और सिखों की रेजिमेंट भी है, बढ़िया बात है बनी हुई, लेकिन हमारा भी हक है अहीर रेजिमेंट का। तो सरकार से निवेदन है, स्पेशली अपने प्रधानमंत्री मोदी जी और अपने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी, इनसे निवेदन है कि हमारे भी समाज की आवाज सुनी जाए और अहीर रेजिमेंट के गठन को लेकर के जल्दी से जल्दी कार्य करवाया जाए। और जो हमारे यहाँ के सांसद है राव इंद्रजीत जी, उनसे भी निवेदन है कि ज्यादा से ज्यादा पुरजोर तरीके से समाज की आवाज को विधानसभा में उठाने का काम करें। बहुत सारे सांसदों का समर्थन वहां पे आया, मैं वीडियो देख रहा था आज भी, और कई सांसद वहां पे आ चुके हैं और अपनी जो बात है विधानसभा में, राज्यसभा में भी जा चुकी है। लेकिन आज खेड़कीदौला टोल प्लाजा पे जो अपना आंदोलन चला हुआ काफी टाइम से चला हुआ, जब चलता रहेगा जब तक रेजिमेंट की घोषणा नहीं होती है। आज वहां पे बहुत ज्यादा संख्या में अपने युवा साथी पहुंचे, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भाई, सहयोग करते रहे वहां पे।
और जल्दी ही जल्दी ही सरकार सुनवाई करेगी और ahir regiment बनानी पड़ेगी। और इसी के साथ मैं खत्म करता हूं। एक बार फिर से ahir regiment हक़ हमारा और यदुवंशी भगवान श्री कृष्ण को भाई मेरा नमस्कार, thank you. और सभी साथियों को जो भी वहां पे सहयोग कर रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं, उन सभी को भाई बहुत बहुत धन्यवाद। अपनी आवाज उठाते रहो, मेरे लायक जो भी आवाज उठाने की मैं कर सकता हूँ वीडियो के माध्यम से वो मैं करूंगा। धन्यवाद।